Hello everybody, welcome to my channel, it's me tarot 313। So guys, कैसे हैं आप सब लोग? आज हम देखने वाले हैं नो कॉन्टैक्ट जोन, आपके पार्टनर्स आपके लिए करंटली कैसा फील कर रहे हैं, क्या है उनके करंट फीलिंग्स, क्या हैं उनके करंट इमोशंस आप लोगों को लेकर। It's a collective energy, so जितना रेजोनेट होगा उतना रखिएगा, बाकी को जाने दीजिएगा। जो लोग चैनल पे न्यू हैं, don't forget to subscribe, like and share and press all the notification bell. Personal readings book करवाने के लिए आप लोग मेरे ईमेल पे कांटेक्ट कर सकते हैं या Instagram पे, आपको डिस्क्रिप्शन में सब डिटेल्स मिल जाएंगी, please check it out. And मुझे Instagram पे ज़रूर फॉलो करिएगा, वो भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। So now let's start the reading. जिनके साथ आपका नो कॉन्टैक्ट चल रहा है और आप जानना चाहते हैं उनकी फीलिंग्स आपके लिए क्या हैं, अपनी एनर्जीज़ को उस पर्सन के साथ अलाइन करें, थ्री टाइम्स उनका नेम रिपीट करें, उनके बारे में पॉजिटिव रहें, पॉजिटिव सोचें एंड अपनी एनर्जीज़ को पॉजिटिव रखिए। वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा ताकि रीडिंग्स की एनर्जीज़ आपसे एक्सचेंज हो सकें। सो लेट्स ही देखते हैं नो कॉन्टैक्ट जोन आपके पार्टनर्स आपके लिए इस टाइम करंटली कैसा फील कर, कर रहे हैं, क्या है करंट फीलिंग्स, क्या है करंट इमोशंस आपके पर्सन के लिए जिनके साथ इस टाइम आपका no contact separation block situation चल रहा है। ये पर्सन कोई भी हो सकता है, ठीक है ना। We have ace of Ariel, it's ace of pentacles energy, Taurus, Virgo, Capricorn. Then we have change your life, number 16, it's a tower energy, definitely ending चल रही है आपकी। एरीस एनर्जी काफ़ी स्ट्रॉन्ग दिख रही है, Taurus, Virgo, Capricorn. Then we have number 17, the star, Aquarius. Number 7, number 8 भी काफ़ी इंपॉर्टेंट दिख रहा है आप लोगों के लिए। No contact situation, current feelings. And then we have 3 of Raphael, it's a 3 of cups energy, Cancer, Pisces, Scorpio. इस पर्सन की एज 37, 38 या 31 भी हो सकती है, डेट ऑफ बर्थ 31 भी हो सकती है कुछ लोगों की साइड से। So let's, let's talk about these cards first. So guys, इस टाइम एनर्जी दिख रही है डेफिनेटली आप दोनों के दरमियान इस टाइम मुझे लग रहा है जैसे सडनली ही आप लोगों के इस कनेक्शन में जो है एंडिंग हुई है, सडनली आपका ये सब चीज़ें जो हैं वो ख़राब हुई हैं, ठीक है। एंड आपके पर्सन फील कर रहे हैं जैसे काफ़ी टाइम से हो गया आप दोनों के दरमियान चीज़ें ख़राब ही चल रही हैं, ठीक नहीं हो पा रही, और ये चेंज करना चाहते हैं अपनी लाइफ को कि अब जो इतनी देर से आप लोगों का ब्रेकअप चल रहा है ना, फाइनली आपके पर्सन इस टाइम आप लोगों के साथ इस कनेक्शन में थोड़ी चेंजिंग जा रहे हैं, लाइक कनेक्शन को ठीक करना चाह रहा है ये person. And this person really wants के अब जो है वो अपॉर्चुनिटी मिले कुछ इस पर्सन को ताकि आप दोनों के दरमियान जो है वो दोबारा से हर चीज़ें जो हैं वो फिक्स हो सकें। बिकॉज़ मुझे लग रहा है जिस तरह से सडनली ही शॉकिंग आप लोगों के लिए ये कनेक्शन का ख़त्म होना रहा है, वैसे ही ये पर्सन इस टाइम प्लान कर रहे हैं सरप्राइजली एकदम से सडनली ही आप लोगों के साथ इस कनेक्शन में सब कुछ चीज़ों को ठीक करेंगे। बिकॉज़ ये पर्सन चाह रहे हैं कि किसी तरह से इनकी लाइफ में चेंज आए। बिकॉज़ हो सकता है इस टाइम काफ़ी ज़्यादा इस पर्सन की अपनी लाइफ में चीज़ें रशी चल रही हैं, चीज़ें कुछ अच्छी नहीं चल रही, बड़ा डिस्ट्रक्शन सा मोड चल रहा है। काफ़ी हद तक आपके पर्सन की लाइफ में स्पिरिचुअल अवेकनिंग की मुझे सिचुएशन चलती हुई भी दिख रही है। बट राइट नाउ आपके पर्सन इस टाइम आपको मैनिफेस्ट कर रहे हैं और बहुत ज़्यादा पॉजिटिविटी के साथ जो है वो अपनी लाइफ को चेंज करना चाहते हैं आप लोगों के साथ।
With a star. वो चाहते उनका ड्रीम है इस टाइम गाइस कि आपके साथ उनकी लाइफ चेंज हो, आपके पार्टनर की, आपके पर्सन की। And this person have believe, इनको अपने आप पे बिलीव है कि ये आपके साथ चीज़ों को ठीक कर लेंगे। और इस टाइम जो भी कोई डिफ़िकल्टीज चल रही हैं आप लोगों के इस कनेक्शन में, जो भी कोई बुरा टाइम चल रहा है वो एंड हो जाएगा और सब चीज़ें जो हैं वो फिक्स हो जाएंगी अपनी जगह पे, बिकॉज़ ये चाह रहे हैं इस टाइम, ये पर्सन विश कर रहा है, मैनिफेस्ट कर रहा है और बहुत ज़्यादा पॉजिटिविटी मुझे दिख रही है इनकी एनर्जीज में। We have ace of Ariel, definitely ये पर्सन जो है इस टाइम न्यू रिसोर्सेज जो हैं वो तलाश कर रहे हैं आप लोगों के साथ कनेक्शन को ठीक करने के, बट इस टाइम ये चाहते हैं कि आप भी इनको सपोर्ट करो थोड़ा सा, ठीक है। एस ऑफ एरियल से मुझे ये भी दिख रहा है बिकॉज ये एस ऑफ पेंटिकल्स की एनर्जी आपके पर्सन हो सकता है इस टाइम अपनी लाइफ में अकॉर्डिंग टू द सिचुएशन और रिगार्डिंग टू द मनी काफ़ी हद तक जो है वो अपनी लाइफ में सेटल हो चुके हैं। इस टाइम या तो इनको कोई जॉब मिल चुकी है या फिर किसी तरह से हो सकता है इनकी प्रमोशन भी हो गई है, जहाँ से इनको लग रहा है अब इजीली आपके साथ जो कनेक्शन है वो सेटल हो सकता है। And with the three of Raphael ये आपके साथ रिकॉन्सिलिएशन करना चाहते हैं, ये आज चाह रहे हैं इस टाइम कि आपके साथ इनकी लाइफ में सेलिब्रेशन आए। कुछ लोगों की तरफ से ये पर्सन या तो आपके फ्रेंड सर्कल में से हैं, ठीक है, आपके पहले फ्रेंड थे उसके बाद आपका लव कनेक्शन इनके साथ स्टार्ट हुआ, बट आई फील ये पर्सन किसी तरह से आपकी फैमिली, फ्रेंड्स की स्पेशली कम्युनिटी में भी कोई ना कोई सेलिब्रेशन में या तो आपको मिलना चाहते हैं या फिर हो सकता है मिल सकते हैं, बिकॉज ये कोई हैप्पी अनाउंसमेंट करना चाहते हैं आप लोगों के इस कनेक्शन की रिगार्डिंग रिलेशनशिप। मुझे लगता है आपके पर्सन जो है ना इस टाइम, ये जो पर्सन है जिसके लिए आप रीडिंग को देख रहे हो, जिनके साथ nocontact चल रहा है, ये प्लान कर रहे हैं अपने फ्रेंड्स के साथ कोई ना कोई ऐसा अरेंजमेंट करना, कोई इवेंट प्लान कर सकते हैं या फिर किसी तरह से इनका या फिर आपके फ्रेंड्स का कोई ना कोई या तो कुछ फंक्शन आ रहा है कि आप किसी तरह का भी फंक्शन हो सकता है, कोई सेरेमनी हो सकती है, कोई बर्थडे पार्टी हो सकती है, कुछ भी हो सकता है जहाँ पे ये पर्सन जो है आपको, आप भी वहाँ पे इनवाइटेड होगे क्योंकि ऑब्वियसली आपके म्यूचुअल फ्रेंड आप दोनों को इनवाइट करेंगे और वहाँ पे कोई ना कोई मुझे लगता है आपके पर्सन प्लान कर रहे हैं आपको सरप्राइज़ करने का, कोई अनाउंसमेंट करेंगे, बिग अनाउंसमेंट, ये आपकी रिलेशनशिप को आगे लेकर जाने की अनाउंसमेंट भी हो सकती है, ठीक है। इस पर्सन की एज मैंने आपको बता दिया है, number 16 17 date of birth, number 1 3 date of birth भी हो सकता है, नंबर 7 8 3 1 लाइफ पाथ नंबर भी हो सकता है इनका, या फिर आपका अदरवाइज डेट ऑफ बर्थ भी दिख रहा है। बट ये अपनी लाइफ में बैलेंस चाहते हैं, हारमोनी चाहते हैं, हर चीज़ को सेटल डाउन करना चाहते हैं आप लोगों के साथ, बिकॉज इस टाइम इस पर्सन को लग रहा है कि आप इस पर्सन की लाइफ में बहुत ज़्यादा हीलिंग लेकर आ सकते हो और ये कनेक्शन एक सोलमेट का है और बहुत ज़्यादा हीलिंग कनेक्शन है। दैट्स वाई वो आपको मैनिफेस्ट कर रहे हैं कि आपके साथ उनकी लाइफ जो है चेंज हो। हो सकता है आप भी इनको मैनिफेस्ट कर रहे हो बहुत ज़्यादा। And bottom of the deck energy है हमारे पास नाइट ऑफ एरियल की, but I want to take more cards, let's see more. But ये रिकॉन्सिलिएशन करना चाहते हैं डेफिनेटली ये पर्सन आपके पास्ट से हैं, और ये पर्सन पास से आ रहा है आपसे Reconciliation करने के लिए। फाइनली आपके इस रिलेशनशिप को फर्दर आगे कंटिन्यू करेंगे, क्योंकि उनको लगता है कि आपके साथ उनकी लाइफ काफ़ी बेटर वे में चेंज हो सकती है और वो इस टाइम ये पर्सन बैठा वेट कर रहा है आपके साथ अपनी लाइफ को चेंज करने का, क्योंकि उनको लगता है कि आपके साथ इनकी लाइफ में काफ़ी पॉजिटिविटी, काफ़ी हैप्पीनेस, काफ़ी खुशियाँ आ सकती हैं। And we have number twelve perspective. ये पर्सन अपने माइंड को चेंज कर रहा है, it's a hangman energy. आपके जाने के बाद ऐसा लग रहा है जैसे ये पर्सन की ज़िंदगी रुकी हुई है, ठीक है, और ये पर्सन कुछ डिफरेंट करने के लिए इस टाइम चैलेंज जो इनको मिला है ये एक्सेप्ट कर रहे हैं उस चीज़ को। ये पर्सन हिम्मत कर रहा है डिफरेंट करने की, क्योंकि मुझे लग रहा है कुछ लोगों की तरफ से आपका और इनका यहाँ तो लाइक मेंटल कंपेटिबिलिटी नहीं थी, अदरवाइज़ इनकी सोच कुछ और थी, आपकी सोच कुछ और थी, चीज़ों को आप किसी और तरह से देखते थे, ये किसी और तरह से देखते थे, तो ये भी एक हो सकता है आपके कनेक्शन को कंटिन्यू करने में प्रॉब्लम दिखी है इस वजह से। बट ये इस टाइम जो है बेटर वे जो है ढूंढ रहे हैं, क्योंकि ये पर्सन अपना माइंड जो है वो रेडी कर रहा है, चेंज कर रहा है बेसिकली ये पर्सन अपने आप को। हो सकता है ये पर्सन पास्ट में इतना पॉजिटिव नहीं था, ठीक है, आप पॉजिटिव थे, दैट्स वाई ये पर्सन अपनी जो थॉट्स हैं, अपना जो पर्सपेक्टिव है चीज़ों को देखने का, जो इनका अंदाज़ है, ये उसको चेंज कर रहे हैं। नंबर ट्वेल्व इंपॉर्टेंट हो सकता है, नंबर थ्री इंपॉर्टेंट हो सकता है, डबल थ्री मास्टर नंबर कुछ लोगों के लिए इंपॉर्टेंट दिख रहा है, अदरवाइज इस पर्सन का स्टार साइन पाइसिस भी हो सकता है। There is a major arcana one two three, तो इट्स अ मेजर इवेंट जो आप लोगों के पर्सन और आपके दरमियान आ रहे हैं, ये अपनी सोच को चेंज करेंगे, क्योंकि हो सकता है सोच की वजह से ही आपके क्लैशेस वगैरह हुए हैं। यस, बिकॉज ये पर्सन ना आप सरेंडर नहीं कर पा रहे इस कनेक्शन को, बट इनको ये फील होता है शायद आपने अपनी सोच को चेंज कर लिया और आप आगे बढ़ चुके हो और आपकी लाइफ काफ़ी हद तक चेंज हो गई है, दैट्स वाई आप इनको काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्ट भी कर रहे हो। एंड इस पर्सन को ये भी फील हो रहा है शायद आप लोगों ने अपनी लाइफ में कोई नया जॉब या नया बिजनेस स्टार्ट कर दिया जहाँ पे आपको काफ़ी ज़्यादा सक्सेस मिल रही है, आप अपनी लाइफ को सेलिब्रेट कर रहे हो, लेकिन इनकी लाइफ में सेलिब्रेशन नहीं है, ये अपने आप को अटका हुआ ही फील कर रहे हैं। And we have knight of Raphael, it's a knight of cups energy, Cancer Pisces Scorpio, ये आपकी तरफ ऑफर लेकर आना चाहते हैं। यस, काफ़ी ज़्यादा, sorry it's a knight of cups, it's a king of cups energy, it's a Cancer Pisces Scorpio. ये गाइस डेफिनेटली ये पर्सन ट्रस्ट कर रहे हैं कि आपके साथ लाइफ इनकी बड़ी अच्छे वे में जो है वो चेंज हो सकती है। It's a two dolphin, definitely it's a two soulmate, but आप दोनों के दरमियान इस टाइम डिस्टेंस है, ये उस डिस्टेंस को ख़त्म कर देना चाहते हैं। यस, ये पर्सन ऐसा लग रहा है जैसे इस टाइम ये पर्सन इस लाइक हो गया है कि ये आपकी तरफ आ सकते हैं और चीज़ों को अपनी फेवर में जो है वो टर्न कर सकते हैं। ये काफ़ी ज़्यादा पैशनेट हो रहे हैं आप लोगों को लेकर एंड काफ़ी ज़्यादा इमोशनल हो रहे हैं, या काफ़ी जेनरस एनर्जी दिख रही है, काफ़ी वार्मथ दिख रही है इस पर्सन की एनर्जीज़ में, और इन्होंने जो इमोशंस हैं अपने वो कंट्रोल किए हुए हैं, बट इनको लगता है कि अब फाइनली टाइम आ चुका है कि इनको अपने इमोशंस आपके सामने एक्सप्रेस करने चाहिए ताकि फाइनली आपका आगे जो है वो कनेक्शन बन सके।
यस, क्योंकि इन्होंने अपने इमोशंस जो हैं वो काफ़ी ज़्यादा हद तक सप्रेस्ड किए हुए हैं, दबाए हुए हैं इस पर्सन ने अपने इमोशंस, और ये उनको एक्सप्रेस करना चाहते हैं आपके सामने। We have ten of rifle, it's a ten of cups energy. Yes, ये जा <laughs> गाइज ये पर्सन फील कर रहे हैं कि आप इस पर्सन की लाइफ में लव एंड ब्लेसिंग्स जो है वो फील कर सकते हो, ठीक है, और आपके साथ ऐसा रिलेशनशिप बन सकता है जो इनकी लाइफ में काफ़ी ज़्यादा बैलेंस लेकर आ सकता है, काफ़ी ज़्यादा आपके साथ फैमिली जो है वो बड़ी अच्छी बन सकती है। तो ये आपके साथ हैप्पी एवर आफ्टर रहना चाहते हैं। This person really wanna make a family with you. ये बच्चे हैं यहाँ पे, डेफिनेटली ये चाहते हैं आपके साथ इनकी फैमिली की ग्रोथ हो। आप इनको obviously there is a lot of emotions, ये सारे मेजर आर्काना है and there is a lot of emotions and this is a earthy energy. But ये चाह रहे हैं आपके साथ जो है चीज़ें ठीक हों, एंड कंप्लीशन एनर्जी आपका देख लो यहाँ पे नंबर वन से स्टार्ट हुआ है एंड नंबर टेन पे जो है फाइनली आपकी ये रीडिंग एंड हुई है यहाँ पे। तो ये आना चाहते हैं आपके पास अपनी फैमिली को कंप्लीट करने के लिए, अपनी फैमिली बनाने के लिए और अपनी लाइफ को कंप्लीट करने के लिए, ताकि आपकी लाइफ के इनके साथ जो है वो हैप्पीली जो है वो स्पेंड कर पाएँ। या आपके साथ शादी करना चाहते हैं because we have king of rifle, this person have a very serious emotions and feelings for you. Celebrate करना चाहते हैं कुछ लोग, मुझे दिख रहा है यहाँ पे कमिटमेंट देंगे आपको मैरिज की। यस, अनाउंस करना चाहते हैं, ये फ्रेंड्स में हो सकता है अनाउंस कर सकते हैं। नंबर टेन काफ़ी इंपॉर्टेंट दिख रहा है, नंबर वन है, इलेवन नंबर काफ़ी इंपॉर्टेंट है, this one one plus zero one and it's a one energy. Double one काफ़ी इंपॉर्टेंट दिख रहा है नंबर, इलेवन नंबर भी इंपॉर्टेंट हो सकता है ना आपके लिए। So let's see more. No contact zone, current feelings. We have universe. The universe is guiding you to that special person. Allow everything to take its natural course. Yes, ये पर्सन को यूनिवर्स गाइड कर रही है आप लोगों की तरफ आने के लिए, बिकॉज इनको यूनिवर्स बता रही है कि आप इस पर्सन की लाइफ में एक स्पेशल पर्सन हो और हर चीज़ को जो है वो नेचुरल वे में ये पर्सन जो है अलाउ करना चाहते हैं यूनिवर्स की साइड से। तो आई थिंक यूनिवर्स इस पर्सन को अलाउ कर रही है कि आपके पास जाएं, अपनी लाइफ को चेंज कर सकते हैं ये आपके साथ, और एक हैप्पी जो है वो लाइफ आपके साथ क्रिएट कर सकते हैं। कुछ लोग यहाँ पे हो सकता है आप अपनी जॉब के थ्रू मिले हो, करियर के थ्रू मिले हो, अदरवाइज़ आप किसी तरह की कोई न्यू जॉब आप लोगों ने गए हो, यहाँ पर कोई न्यू इंटरव्यू दिया, वहाँ पे भी हो सकता है आप इनसे कुछ लोग मिले थे। We have clarity. Take time to think about your situation to gain clarity. आप ये पर्सन आपको क्लैरिटी देना चाहते हैं और ऐसे लग रहा है सेपरेशन के बाद या आपके साथ ब्रेकअप के बाद इनको बहुत सारी चीज़ों की क्लैरिटी मिली है और अब इस पर्सन को चीज़ें बहुत क्लियर दिख रही हैं, ठीक है। यस, तो ये आपको अपने इमोशंस की भी क्लैरिटी देना चाहते हैं, अपनी फीलिंग्स की क्लैरिटी देना चाहते हैं।
ताकि आपकी फैमिली बन सके। We have bond, a love bond grows strong over time. Yes, इनकी बाउंड जो है गाइस ऐसा लग रहा है जैसे विद टाइम बहुत ज़्यादा आपके साथ स्ट्रॉन्ग होती जा रही है। जब आपसे दूर गए हैं तभी इनको क्लैरिटी मिली है कि ये पर्सन आपको कितना ज़्यादा स्ट्रॉन्गली जो है वो लव करते हैं और आपके साथ ग्रो करना चाहते हैं, और इनके इमोशंस विद टाइम जो है वो बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होते जा रहे हैं। And then we have temptation. Think carefully about the situation. ये पर्सन बहुत ज़्यादा सोच रहे हैं केयरफुली इस सब सिचुएशन को, क्योंकि ये पर्सन को टेम्पटेशन बहुत ज़्यादा है आप लोगों के साथ कनेक्शन बनाने की, लेकिन हर चीज़ को सोच समझ के करना भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि ये भी ज़्यादा बेटर है कि सोच समझ के किया जाए, किसी भी तरह का कोई चाइल्डिश या एक्ट मेच्योर ना किया जाए। And we have moment. Think of a special moment that brought you much joy with your partner. ये पर्सन आपके साथ जो भी इन्होंने टाइम स्पेंड किया पास्ट में, जो स्पेशल मोमेंट आपके साथ रहे हैं, ये उस चीज़ को दोबारा से आपके साथ रियलिटी में करना चाहते हैं क्रिएट, क्योंकि इन्होंने जो भी जॉय मोमेंट आपके साथ स्पेंड की हैं, ये पर्सन चाह रहे हैं आपके साथ वैसे ही मीटिंग करें, आपके साथ डेट करें, आपके साथ हार्ट टू हार्ट कन्वर्सेशन करें, आपके साथ एक वार्मथ फील करें आपके पास रह के। इट्स अ कॉफ़ी, तो हो सकता है आपने कभी एक दूसरे के साथ कॉफ़ी डेट किया था, तो ये उस टाइम को भी बहुत ज़्यादा याद कर रहे हैं और ये उसी स्पेशल मोमेंट को जो है वो दोबारा से एज अ पार्टनर आप लोगों के साथ लेकर आना चाहते हैं। पहले तो एक नॉर्मल सी एनर्जी थी ना पास्ट की आपकी, लाइक डेट कर रहे थे, बट अभी ये एज अ पार्टनर आपके साथ कनेक्शन में जाना चाहते हैं। या so this is your reading. I hope this will resonates with you. मुझे कमेंट सेक्शन में आप लोगों ने फीडबैक ज़रूर देना है। मैं मिलूंगी आपको नेक्स्ट रीडिंग में। Till then take care, bye.